यह है आपका अपना चैनल my portal. Madhya Pradesh school शिक्षा विभाग का एक महत्वपूर्ण आदेश, अगर गेस्ट फैकल्टी पोर्टल पर ना दिखें पद, तब भी आप रिक्त पदों पर कर सकते हैं आवेदन। अतिथि शिक्षकों के नियमों में हुआ बदलाव, एक नया आदेश जो अभी हाल ही में हम सबके सामने आया। आइए जानते हैं विस्तार से इस आदेश में क्या है और प्रक्रिया को किस तरह से आसान किया है, सरल किया है। जब तक करते हैं हम अपना वीडियो स्टार्ट, तब तक आपसे अनुरोध है कि आप हमारे चेनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिए। ये आदेश आया है लोक शिक्षण संचालनालय मध्य प्रदेश का 4 जनवरी को और इसको समस्त जिला शिक्षा अधिकारियों को प्रेषित किया गया है। पूर्व में जारी चार आदेशों का संदर्भ दिया गया है, जिसको हम विस्तार से आपके साथ डिस्कस करेंगे, उसके बारे में चर्चा करेंगे। इस पत्र के माध्यम से कार्य को आसान करने की कोशिश की गई है। अतिथि शिक्षक पोर्टल पे अगर वहाँ पर पद संबंधी कोई दिक्कत है, उसके लिए क्या समाधान है, वास्तविक रूप से पदों की आवश्यकता है, पद रिक्त हैं, तो हम किस तरह से अतिथि शिक्षक की पूर्ति वहाँ पर कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस पत्र को। बिंदु क्रमांक दो में इसमें लिखा हुआ है कि संदर्भित निर्देशों के अनुक्रम में कार्य की सुविधा की दृष्टि से सभी विद्यालयों में अतिथि शिक्षक की आवश्यकता का आकलन एवं अतिथि शिक्षक पोर्टल में अपडेशन संबंधी कार्रवाई अब जिला शिक्षा अधिकारी स्तर से की जाएगी। विद्यालय पूर्व व्यवस्था के अनुसार विमर्श पोर्टल में जानकारी प्रविष्ट करेंगे, जिसकी प्रक्रिया परिशिष्ट एक के अनुसार होगी। अब हम आपको बता देते हैं कि ये परिशिष्ट एक है क्या। तो ये है परिशिष्ट एक और इसमें लिखा हुआ है कि विमर्श पोर्टल में विद्यालय द्वारा की जाने वाली कार्रवाई। अब इसमें कार्रवाई किस तरह से करना है आपको हम ये भी बता देते हैं। हायर सेकेंडरी और हाई स्कूल की प्रविष्टि संबंधित प्राचार्य द्वारा स्कूल के लॉगिन से की जाएगी। प्राथमिक एवं माध्यमिक विद्यालयों की आवश्यकता की प्रविष्टि विकासखंड शिक्षा अधिकारी द्वारा विकासखंड के लॉगिन से की जाएगी। और इसमें नीचे लिखा हुआ है, लॉगिन उपरांत निम्नलिखित जानकारी दर्ज की जाए। अतिथि शिक्षक की आवश्यकता अगर है, अतिथि शिक्षक का वर्ग जिसकी आवश्यकता है, वर्ग एक, वर्ग दो, वर्ग तीन। तीसरा बिंदु है वर्ग एक अथवा वर्ग दो की स्थिति में विषय का नाम। और चौथे में है उक्त विषय में पूर्व से कार्यरत अतिथि शिक्षक की जानकारी जो कि G F M S portal में पूर्व से ज्वाइन है। और अंतिम बिंदु है नवीन आवश्यकता का कारण एवं विवरण। अंत में इसमें लिखा हुआ है परिशिष्ट एक में कि विमर्श पोर्टल में जिला शिक्षा अधिकारी के द्वारा की जाने वाली कार्यवाही इस तरह से होगी कि विद्यालय द्वारा दर्ज जानकारी विमर्श पोर्टल पर जिला शिक्षा अधिकारी के लॉगिन पर दिखेगी।
जिसके परीक्षण उपरांत रिक्तियों की जानकारी जी एफ एम एस पोर्टल में जिला शिक्षा अधिकारी के लॉगिन से अपडेट की जा सकेगी। तो इस तरह से ये तो हुआ परिशिष्ट एक। अब हम आपको फिर से ले चलते हैं उसी पत्र में। बिंदु क्रमांक दो दशमलव एक में लिखा हुआ है कि प्राथमिक एवं माध्यमिक विद्यालय में अतिथि शिक्षकों की आवश्यकता का परीक्षण संदर्भित निर्देश दिनांक 25 आठ के अनुक्रम में करते हुए अतिथि शिक्षक आमंत्रण की अनुमति दी जाए। अब आपको ये 25 आठ का पत्र देखना पड़ेगा कि उसमें किस तरह के निर्देश दिए गए थे। तो चलिए इस पत्र को भी हम निकालते हैं, देखते हैं कि इस पत्र में क्या लिखा हुआ है। तो देखिए, ये है पत्र 25 आठ का तेईस इकहत्तर नंबर से डिस्पैच हुआ है लोक शिक्षण संचालनालय का, और ये समस्त जिला शिक्षा अधिकारी, समस्त विकासखंड शिक्षा अधिकारी और प्राचार्य हाई सेकेंडरी और हाई स्कूल को भेजा गया है। और इसमें बहुत स्पष्ट रूप से लिखा गया है प्राथमिक एवं माध्यमिक विद्यालयों में रिक्त पदों पर अतिथियों की कैसी व्यवस्था की जाएगी। अब यहाँ पर हम इस पत्र के आगे आपको बताते हैं कि किस तरह से व्यवस्था रहेगी। प्राथमिक विद्यालय में कार्यरत नियमित शिक्षकों की संख्या के आधार पर निम्न अनुसार संख्या में अतिथि आमंत्रित किए जाएँगे। यानी प्राथमिक विद्यालय की अगर हम बात करें तो अगर कार्यरत नियमित शिक्षक जीरो हैं और 20 से कम नामांकन वाले विद्यालय जिसमें नामांकन 20 तक है तो वहाँ पर आप एक अतिथि शिक्षक रख सकते हैं, और अगर आपका एनरोलमेंट 20 से अधिक है तब आप वहाँ पर दो अतिथि शिक्षक रख सकते हैं। और इसी तरह से अगर एक शिक्षक कार्यरत है तो आप 20 से अगर कम नामांकन है तो आप कोई भी अतिथि नहीं रख पाएँगे, और अगर आपका 20 से अधिक नामांकन है तो आप एक अतिथि वहाँ पर रख सकते हैं। अब बात करते हैं माध्यमिक शालाओं की। माध्यमिक शालाओं में जिन विद्यालयों में तीन से कम शिक्षक हैं उन विद्यालयों के लिए गणित, अंग्रेजी, सामाजिक विज्ञान में से जिस विषय के शिक्षक उपलब्ध नहीं हों उस विषय के लिए निम्नानुसार संख्या में अतिथि शिक्षक आमंत्रित किए जाएँ। आप देखिए माध्यमिक विद्यालय की स्थिति क्या हो सकती है। कार्यरत नियमित शिक्षक, अगर मान लीजिए वहाँ पर कोई भी शिक्षक उपलब्ध नहीं है, शिक्षक विहीन शाला है, तो आप वहाँ पर तीन अतिथि शिक्षक रख सकते हैं। अगर किसी माध्यमिक विद्यालय में एक शिक्षक है तो आप वहाँ पर दो अतिथि रख सकते हैं, और अगर उस विद्यालय में दो नियमित शिक्षक पहले से कार्यरत हैं तो आप वहाँ पर एक अतिथि शिक्षक विषय मान के हिसाब से रख सकते हैं। और चलिए अब हम बात करते हैं मूल पत्र की, जिसको हम देख रहे थे, जिसको हम पढ़ रहे थे। इस पत्र का बिंदु क्रमांक दो दशमलव दो है, हाई सेकेंडरी और हायर सेकेंडरी विद्यालय। इसके लिए लिखा है, संचालनालय के निर्देश दिनांक चार एक बाईस में शिक्षकों के अध्यापन संबंधी निर्देशों का पालन सुनिश्चित किया जाए। दिए गए निर्देशों के अनुसार नियमित शिक्षकों को कालखंड आवंटित किए जाएँ। तदुपरांत विषय की आवश्यकता के अनुसार अतिथि शिक्षकों की आवश्यकता विमर्श पोर्टल पर दर्ज की जाए। वाणिज्य, कृषि, गृह विज्ञान स्ट्रीम में कक्षा ग्यारहवीं तथा बारहवीं में नामांकन अस्सी से कम यानी दो सेक्शन होने पर छः कालखंड होंगे, जिनमें एक शिक्षक द्वारा अध्यापन कराया जाए।
शिक्षक की पदस्थापना अथवा नवीन नियुक्ति के फलस्वरूप विद्यालय में नियमित शिक्षकों की पदपूर्ति होने के उपरांत अतिथि शिक्षक को आमंत्रित नहीं किया जाए। मतलब यहाँ पर बहुत स्पष्ट किया गया है, अगर नियमित शिक्षक से पद की पूर्ति हो जाती है तो अतिथि शिक्षक को आमंत्रित ना किया जाए। अब हम इसमें देखते हैं कि ये चार एक बाईस यानी चार जनवरी बाईस का कौन सा निर्देश है और इसमें क्या लिखा हुआ है। तो देखिए, इस तरह से एक निर्देश, एक आदेश जारी हुआ था लोक शिक्षण संचालनालय से। उसको हम बिंदुवार आपको पढ़ के सुनाते हैं तो आपको बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। एक शाला एक परिसर योजना के क्रियान्वयन के फलस्वरूप बड़ी संख्या में माध्यमिक विद्यालय एवं हाई स्कूल जो कि पूर्व में पृथक पृथक संचालित थे, अब एकीकृत रूप से संचालित हैं एवं इनमें कक्षा छठवीं से दसवीं की पठन पाठन गतिविधियां की जा रही है। उक्त एकीकृत व्यवस्था लागू होने से माध्यमिक और हाई स्कूल में पूर्व से पदस्थ शिक्षक अब एकीकृत विद्यालय के शिक्षक के रूप में कार्यरत हैं। अतएव संसाधनों के युक्ति युक्त उपयोग के दृष्टिगत एकीकृत विद्यालयों में कार्यरत ऐसे समस्त शिक्षकों द्वारा कक्षा छः से दसवीं तक की कक्षाओं का समान रूप से अध्यापन कराया जाएगा। पूर्व प्रावधान अनुसार माध्यमिक विद्यालयों में न्यूनतम शिक्षक और हाई स्कूल में न्यूनतम छः शिक्षकों के स्थान पर अब ऐसी एकीकृत जो कि कक्षा छः से दस तक संचालित है, शालाओं में न्यूनतम छः शिक्षक ही उपलब्ध होंगे। इसी का बिंदु क्रमांक दो दिया हुआ है कि समस्त एकीकृत शालाओं में जहां व्याख्याता उच्च माध्यमिक शिक्षक पदस्थ हैं, उनके द्वारा कक्षा छठवीं से बारहवीं तक की कक्षाओं में अध्यापन कार्य किया जाएगा। आशय यह है कि व्याख्याता उच्च माध्यमिक शिक्षकों द्वारा उनके विषय की ग्यारहवीं तथा बारहवीं कक्षाओं के अध्यापन के अतिरिक्त विद्यालय की शैक्षिक आवश्यकता के अनुसार कक्षा छठवीं से दसवीं तक की कक्षाओं में भी अध्यापन कार्य किया जाएगा। उक्त छठवीं से दसवीं तक की कक्षाओं का अध्यापन व्याख्याता उच्च माध्यमिक शिक्षकों द्वारा उनके स्नातक के विषय के आधार पर कराया जाएगा। समस्त व्याख्याता उच्च माध्यमिक शिक्षक, शिक्षक, माध्यमिक शिक्षक द्वारा एक दिवस में सामान्यतः छह पीरियड का अध्यापन कराया जाएगा। और इसमें अंतिम बिंदु इस तरह से लिखा हुआ है कि समस्त एकीकृत विद्यालयों में उपरोक्तानुसार अध्यापन व्यवस्था सुनिश्चित करने के पश्चात ही आवश्यक होने पर अतिथि शिक्षकों की मांग को स्वीकृति दी जाएगी। उपरोक्तानुसार निर्देशों का कड़ाई से पालन सुनिश्चित किया जाए। आदेश के पालन न करने की स्थिति में संबंधित लोक सेवक के विरुद्ध अनुशासनात्मक कार्रवाई की जाए। और ये पत्र जारी हुआ था लोक शिक्षण संचालनालय से आयुक्त के द्वारा चार जनवरी को। और अब हम फिर से चलते हैं अपने मूल पत्र की तरफ।
बिंदु क्रमांक चार इस तरह से है कि जिला शिक्षा अधिकारी द्वारा विमर्श पोर्टल से प्राप्त आवश्यकता के परीक्षण उपरांत अतिथि शिक्षकों की आवश्यकता को अतिथि शिक्षक पोर्टल पर अपडेट करेंगे। विसंगति की स्थिति में उत्तरदायित्व निर्धारित किया जाएगा। अतिथि शिक्षक पोर्टल पर प्रदर्शित रिक्तियों के विरुद्ध संबंधित विद्यालय नियमानुसार अतिथि शिक्षक आमंत्रित करें तथा संकुल प्राचार्य द्वारा अतिथि शिक्षकों को ऑनलाइन ज्वाइन कराया जाए। ये बहुत ही स्पष्ट निर्देश, बहुत ही साफ निर्देश बिंदु क्रमांक चार में दिया हुआ है और इसी के अनुसार कार्रवाई भी सुनिश्चित करना चाहिए। इस पत्र के अंत में लिखा हुआ है कि जिले में शैक्षणिक गुणवत्ता की प्रमुख जिम्मेदारी जिला शिक्षा अधिकारी की है। विद्यालय की वास्तविक आवश्यकता के अनुसार अतिथि शिक्षक की उपलब्धता हो यह सुनिश्चित करने के लिए जिला शिक्षा अधिकारी कार्यालय में पदस्थ सहायक संचालक अथवा किसी एक अधिकारी को अतिथि शिक्षक से संबंधित कार्य हेतु नोडल अधिकारी के रूप में चिन्हित करें तथा संबंधित अधिकारी का नाम, पदनाम तथा मोबाइल नंबर संचालनालय को प्रेषित किया जाए। और ये भी निर्देश आयुक्त लोक शिक्षण संचालनालय से जारी हुए हैं। तो आपने देखा इस तरह से अब इस पत्र के आ जाने से जो एकीकृत शाला थी, एक शाला एक परिसर की थी, उसका बहुत स्पष्ट निर्देश हमें मिल गया है। उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।